कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। बोलो हरिवंश महापुराण की जय। वैशंपायन ऋषि कहते हैं कि हे राजन, एक दिन भगवान श्री कृष्ण प्रातः काल गाय बछड़े चराने के लिए जागे, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण गाय चराने भी जाने लग गए हैं। भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि संपूर्ण ब्रज मंडल में किसी उत्सव की तैयारियां चल रही हैं। भगवान श्री कृष्ण ने देखा, जाकर की कहा, मैया आज पूरे ब्रज के अंदर बहुत सारे पकवान बनाए जा रहे हैं, ये किस कारण से हो रहे हैं? गाय बैलों को भी अनेक प्रकार से सजाया गया है, पूरे ब्रज मंडल को सजाया गया है। मैया कहने लगी, लाला अभी मुझ पे इतना समय नहीं है, मैं घर के कामन में लगी हुई हूँ, तू जाके अपने बाबा से पूछ ले। भगवान श्री कृष्ण गए, जाके लगे, बाबा बाबा आज जो ब्रज में इतनी सारी तैयारियां क्यों हो रही हैं? ये अनेक प्रकार के पकवान किस लिए बनाए जा रहे हैं? बाबा ने कहा, लाला हम जो कल देवराज इंद्र की पूजा है, हम इंद्र की पूजा करें हैं, इंद्र की पूजा के लिए, इंद्र यज्ञ के लिए ये सभी सामग्रियां तैयार की जा रही हैं। कन्हैया कहने लगे, बाबा इंद्र की पूजा किस लिए करते हो? नंद बाबा, उपनंद आदि और गोप भी बैठे हुए थे। सभी कहने लगे, लाला देवराज इंद्र की पूजा करने से देवराज इंद्र प्रसन्न है वे, क्योंकि देवतान के राजा हैं, वो प्रसन्न है में तो बरसात होवे, और बरसात होगी तो अच्छी फसल होगी, अच्छी फसल होगी, गायों के लिए चारा भी होगा, जिससे गायों का दूध बढ़ेगा, ब्रज में खुशहाली रहेगी। भगवान कहने लगे, बाबा देवराज इंद्र इसमें करता क्या है? ये बरसात होती है प्रकृति के अनुसार होती है, प्रकृति अपने कर्म करती है, इसमें देवराज इंद्र का क्या स्वामित्व? बाबा जो स्वयं अपनी रक्षा नहीं कर सकता, आप ब्रजवासियों की रक्षा क्या करेगा? जब भी राक्षसों का उपद्रव होता है, वही देवराज इंद्र भगवान नारायण के पास में भाग कर के जाता है। ऐसे इंद्र की पूजा करने से क्या लाभ? और बाबा एक बात बताओ, तुमने कभी देवराज इंद्र को देखा है?
ब्रजवासी कहने लगे, लाला हम देवराज इंद्र की पूजा करें तो देवता कोई दिखाई तो ही देवे, केवल वो श्रद्धा भाव से प्रसाद ग्रहण करें। पर बाबा तुम्हारे इंद्र ने कभी भोग पाया है? पर नहीं लाला, वो तो केवल स्वीकार करें, रस को ग्रहण करें। कन्हैया कहने लगे कि बाबा ऐसे इंद्र की पूजा करने से क्या लाभ, जो ना दिखाई देता है ना खाता ही है। भगवान जो है देवराज इंद्र का अहंकार भी दूर करना चाहते थे। कहने लगे, बाबा तुम्हें पूजा ऐसे देवता की करनी चाहिए जो सामने दिखाई भी दे और भोजन भी ग्रहण करें। सभी ब्रजवासी अचंभा करने लगे कि किसकी पूजा करें। कन्हैया कहने लगे, हम ब्रजवासियों का जीवन सारा, हम वनवासियों का केवल ये जंगल और पर्वत हैं, ये वन और पर्वत ही हमारे सहारे हैं। तो हमें गायों के लिए हरी हरी घास प्राप्त होती है, गिरिराज से ही प्राप्त होती है, क्यों ना हम गिरिराज की पूजा करें। गिरिराज ही हमारे ब्रज के इष्ट देव हैं। ब्रजवासी कहने लगे, लाला देवराज इंद्र कुपित हो गए तो क्या होगा, पर बाकी चिंता मत करो, मेरा गिरिराज सबकी रक्षा करेगा, मेरा गिरिराज तो तुम्हें दर्शन देगो, और ये तो प्रत्यक्ष दर्शन दे भी रहा है। सभी ब्रजवासियों को जब समझाया, सभी को कृष्ण भगवान की बात जच गई। पूरे ब्रजमंडल में ढिढोरा पिटवा दिया गया कि कल सभी अपने अपने छकड़ों में छप्पन प्रकार के व्यंजन बना करके छत्तीसों व्यंजन छप्पन भोग ले जा करके गिरिराज का यज्ञोत्सव होगा, वहां पर पूजा की जाएगी। अब सभी ब्रजवासी दूसरे दिन चल दिए, जाकर के पहुंचे। जाकर के बहुत बड़े यज्ञ का आयोजन किया गया। बड़े बड़े ऋषि मुनि आ गए, यज्ञ कराया गया। उस यज्ञोत्सव में सभी ने जैसे पूर्णाहुति डाली, उसी समय भगवान श्री कृष्ण अपने एक अंश से चतुर्भुजा रूप धारण करके गिरिराज के अंदर से आवाज लगाई, ब्रजवासियों तुम्हारे द्वारा की गई पूजा से मैं प्रसन्न हूँ। तुम सभी ब्रजवासी मेरे नाम की आहुतियां, मेरे नाम का प्रसाद इस अग्नि हवन कुंड में डाल रहे हैं। जब मैं प्रत्यक्ष हूँ तो डालने की आवश्यकता क्या है, मैं ही ज्ञान करूंगा। और सब ब्रजवासी देखने लगे, लाला ये आवाज कहाँ से आ रही है? भगवान कहने लगे, भैया ये मेरे गिरिराज महाराज बोल रहे हैं। मेरे गिरिराज महाराज बड़े ही दयालु हैं।
सभी को ऐसा लग रहा कहीं कोई भूत प्रेत तो नहीं बोल रहा, कोई दिखाई तो नहीं दे रहा। उसी समय बिजली चमकी, सामने से चतुर्भुज रूप में भगवान प्रकट हो गए। बोलो गिरिराज महाराज की जय। गिरिराज जी के रूप में चतुर्भुज रूप है। कहा कि लाओ मुझे प्रसाद दो। सभी ब्रजवासियों ने दंडवत प्रणाम किया कि लाला तू तो सही कह रहा हो, तेरो गिरिराज तो बड़ो ही सुंदर है, चतुर्भुज रूप में ये तो नारायण जैसा लग रहा है, हमारे इंद्र ने तो कहूँ दर्शन ना दिए। सब ब्रजवासियों का लाओ लाओ और लाओ और लाओ कहकर के भगवान ज्ञान करने लगे। कहा जाता है कि तीनों लोकों में सभी ने प्रकट होकर गिरिराज को भोग लगाया था, केवल इंद्र को ही होश नहीं था। वो नृत्य अप्सराओं के नृत्य में मदरा पी करके मस्त था। स्वयं भगवान शंकर ने आके सबसे पहले भोग लगाया था, तो भगवान शिव जी ने भांग के गोले का भोग गिरिराज जी को लगा लिया, तो गिरिराज जी को भांग चढ़ गई। अब तो लाओ लाओ और लाओ और लाओ, वहीं पर आन्योर जतीपुरा आन्योर में जो मुखार बिंद है वह स्थान बसा। सभी ब्रजवासियों का प्रसाद ग्रहण करने लगे। सभी ब्रजवासी कहने लगे, लाला तेरे कन्हैया ने तो सबको प्रसाद ग्रहण कर लियो, हमारे लिए छोड़ेगो या नहीं छोड़ेगो? भगवान ने कही मेरे गिरिराज सबको प्रसाद देंगे। जितना प्रसाद ग्रहण करते जाएं, भगवान ने एक बार तो सारा ग्रहण कर लिया, फिर सभी पात्रों को भर दिया, उनमें हीरे मोती जवाहरात भी भर दिए, प्रसाद भी प्रकट हो गया। आ तो सभी ब्रजवासियों ने पूजा करी, भगवान अदृश्य हो गई। सभी ब्रजवासियों ने नाचते गाते खाते पूरी गिरिराज जी का दर्शन परिक्रमा करी। सभी ब्रजवासी प्रेम से अपने अपने घर को आ गए। इधर देवराज इंद्र को जैसे ही पता लगा कि अब की बार ब्रजवासियों ने मेरी पूजा नहीं करी, मेरी जगह पर एक पर्वत की पूजा करी है, पर छोटे से नंद के लाला की बातन में आकर के ये करी है। देवराज इंद्र ने प्रलय के मेघों को आदेश दिया, पूरे ब्रज को जल में डुबो दो। प्रलय काल के मेघ प्रकट हो गए, हाथी की सूंड के बराबर मोटी धार से बारिश होने लगी। सभी ब्रजवासी भयभीत हो गए, लाला देखो देवराज इंद्र कुपित हो गए। भगवान ने कहा चिंता मत करो, अपने सभी पशुधन को लेकर के मेरे गिरिराज की शरण में चलो। सभी गिरिराज की शरण में गए, संपूर्ण ब्रजवासी पहुंचे। भगवान ने गिरिराज को प्रणाम किया और अपनी छोटी उंगली पर धारण कर लिया। कहा कि मेरे गिरिराज मेरे लिए फूल के समान हो गए, सभी अंदर आ जाओ। सभी ब्रजवासी अंदर चले गए। चारों तरफ सुदर्शन चक्र को आज्ञा दी कि जो भी बरसात की बूंदें गिरे उसका पान करो। शेषनाग ने कुंडली बना ली जिससे एक बूंद जल भी अंदर नहीं जा पाए।
सभी ब्रजवासी कहने लगे, लाला तेरो हाथ थक गयो होगो, हम भी सहारो दें। सभी ब्रजवासी अपने अपने लाठी डंडान को लेकर के सहारो देने लगे। कन्हैया ने थोड़ी सी उंगली नीचे करी तो सभी की लाठियां टूटने लगी। सभी चिल्लाने करे, लाला हमारी रक्षा करो, रक्षा करो। कन्हैया ने दोबारा से गिरिराज को धारण कर लिया। कहा जाता है सभी ब्रजवासी के लगे, लाला तेने इस गिरिराज को धारण कैसे कर क्यों है? भगवान ने कही, कछु माखन को बल बढ़ गयो, कछु गोपिन करी सहाय, श्री राधे जू की कृपा से गिरवर लियो उठाए। कछु तो मैया का खिलाया हुआ, गोपियों का खिलाया हुआ माखन की शक्ति है, कछु भैया तुम्हारी शक्ति है, बाकी श्री राधा रानी की कृपा दृष्टि से मैं गिरिराज धारण कर रहा हूँ। राधा रानी भी पहुंची हुई थी, राधा रानी की कृपा दृष्टि से गिरिराज धारण कर लियो। सात दिन सात रात हो गए। इंद्र ने वज्र का भी प्रयोग करा, ब्रज का कुछ नहीं बिगड़ा। प्रलय काल के मेघों के पास एक बूंद जल भी नहीं बचा। इधर बृहस्पति प्रकट हुए, देवराज इंद्र से कहा कि तूने किससे इस समय शत्रुता मोल ली है? ये त्रिलोकीनाथ हैं, परम ब्रह्म हैं, इनकी शरण में चले जाओ, अन्यथा तुम्हारा इंद्र पद भी भ्रष्ट हो जाएगा। देवराज इंद्र ने बरसात बंद कर दी। भगवान ने कहा, सभी भैया अपने अपने घर चले जाओ, बरसात बंद हो गई है। सभी ब्रजवासी चले गए। देवराज इंद्र त्राय माम त्राय माम कहते हुए भगवान की शरण में आए। भगवान ने देवराज इंद्र से बात नहीं करी, मुंह फेर लिया। उसी समय कामधेनु गौ प्रकट हुई। कामधेनु गौ ने अपने दुग्ध से भगवान का अभिषेक किया, प्रभु आज से हमारे उपेंद्र आप हैं, देवराज इंद्र नहीं हैं। भगवान का नाम गोविंद हुआ। कामधेनु गाय के द्वारा जो कुंड प्रकट हुआ वो गोविंद कुंड कहलाया। फिर उसी समय देवराज इंद्र ने हाथी की सूंड के द्वारा मानसी गंगा के जल, गंगा के जल से अभिषेक किया, उससे मानसी गंगा प्रकट हुई। देवराज इंद्र को जब भगवान ने क्षमा नहीं करा, तब गायों ने प्रार्थना करी देवराज इंद्र को क्षमा करें। कामधेनु माता के कहने पर भगवान ने देवराज इंद्र को क्षमा कर दिया। देवराज इंद्र का अहंकार दूर हुआ। इस तरह से भगवान ने देवराज इंद्र का अहंकार दूर करके गोवर्धन महाराज के महत्व की संसार को पारदर्शिता दिखाई। गिरिराज की परिक्रमा करने मात्र से जन्म मरण से मुक्ति प्राप्त हो जाती है। बोलो गोवर्धन भगवान की जय, harivansh महापुराण की जय।